आज हम Verb की जानकारी लेंगे और Verb जो है बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी सेंटेंस के लिए। बिना Verb के सेंटेंस बनाया भी नहीं जा सकता। So it is the most important part of grammar और एनी लैंग्वेज। अगर Verb पे आपका कमांड है then you have command over the language. Okay, verb जो है लैटिन वर्ड वर्बम से बना है, जिसका अर्थ होता है वर्ड, और यही बताता है कि यह कितना इम्पोर्टेंट है। That's really very important. आप Verb से ही जो है टेंस और टाइम, जितने भी सेंटेंस हैं सबका फॉर्म जो है Verb से ही बनेगा। So it is really very essential और necessary part of your education and you should learn it attentively. अगर यहाँ पे आप Verb को सीख लेते हैं तो टाइम एंड टेंस, उसके बाद narration, voice, subject verb agreement, आप अगर राइटिंग कंपोजिशन करें, जैसे आप एप्लीकेशन लिखें, एप्लीकेशन लेटर, डायरी लिखना, इवन समरी लिखना, आंसर लिखना, सब में Verb जो है मेन स्थान रखता है। इसलिए Verb की वीडियो को इसे आप ध्यान से देखिए और आपके एग्जाम में Verb से काफ़ी क्वेश्चंस होते हैं और Verb जो है आपके आंसर में कहीं ना कहीं हर जगह मौजूद होता है। ओके, तो चलिए यहाँ पे ये वीडियो हम शुरू करते हैं। Verb जो है लैटिन वर्ड वर्बम से बना है, जिसका अर्थ वर्ड होता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। Verb जो है एक वर्ड है और यह बताता है एक्शन को, पोजीशन को और स्टेट ऑफ बीइंग को। एक्शन काम को, कार्य को बताता है जिसमें कुछ एक्शन हो। ओके, पोजीशन अधिकार को बताता है और स्टेट ऑफ बीइंग अवस्था, दशा को बताता है। जैसे I read, मैं पढ़ता हूँ, तो यहाँ पे काम हो रहा है, तो ये जो आपका हो जाएगा ये एक्शन है। I read, I laugh, you go, ये जितने भी जो Verb इस्तेमाल हो रहे हैं ये सारे एक्शन को बता रहे हैं। Okay, I have a pen, यहाँ पे हैव का इस्तेमाल हुआ। ओके, तो ये हैव जो है पोजीशन को बता रहा है, अधिकार को बता रहा है कि मेरे पास एक कलम है। तो हैज, have और हैड ये तीनों जो है पोजीशन को बताते हैं। ओके, पोजीशन को भी बताते हैं। तो यहाँ पे ये जो हो जाएगा ये आपका पोजीशन हो जाएगा। थर्ड नंबर में हम देख रहे हैं I am fine, ये एम जो है यह अवस्था को बता रहा है। I am a student, तो ये अवस्था को बता रहा है, तो इस कंडीशन में ये स्टेट हो जाएगा। किसी भी चीज के अवस्था को बता रहा है, अस्तित्व को बता रहा है। ओके, तो ये क्लियर हुआ।
अब यहाँ पे हम देखते हैं काइंड्स ऑफ Verb. Verb कितने तरह के होते हैं। मेनली जो है वाक्य में प्रयोग के आधार पर Verb जो होते हैं दो तरह के होते हैं, जिसमें एक मेन Verb, दूसरा हेल्पिंग Verb. हेल्पिंग Verb को हम ऑक्सिलियरीज Verb भी कहते हैं और मेन Verb को ordinary verb, full verb, principal verb, इनके नाम से हम जानते हैं। ये मेन Verb जो है इसका अपना इम्पोर्टेंस होता है, अपनी मीनिंग होती है। ओके, और हेल्पिंग Verb जो होता है वो हेल्प करता है मेन Verb की, उसे हम ऑक्सिलियरीज Verb भी कहते हैं। Main verb, the verb used alone और with helping verbs are called main verb. यानी किसी भी सेंटेंस में इसका अपना एक अलग इम्पोर्टेंस होता है और यह जो है जब अकेला इस्तेमाल हो या हेल्पिंग Verb के साथ इस्तेमाल होता है उसे मेन Verb कहते हैं। ओके, जैसे अगर यहाँ पे हो आई गो, तो यहाँ पे गो जो है अलोन इस्तेमाल हो रहा है, तो यहाँ पे गो जो है मेन Verb हुआ। अगर हो I okay have a car, तो यहाँ पे हैव जो है अलोन है, हैव के बाद फिर कुछ नहीं है, तो यहाँ have main verb है। जैसे I am a student, तो यहाँ पर जो है एम अलोन है, जब अलोन ऑक्सिलियरीज Verb भी जब अलोन हो तो वह मेन Verb बन जाता है, तो यहाँ पे ये मेन Verb है। ओके, अगर रहे I am playing, तो यहाँ पे ये हेल्पिंग Verb के साथ इस्तेमाल हुआ है एम, तो यहाँ पे एम जो है हेल्पिंग Verb है, जबकि यह मेन Verb है। ओके, उसी तरह कोई भी I am writing a letter, I write letter, you have bought a pen, तो यहाँ पे जो हेल्पिंग Verb के साथ जब इस्तेमाल होगा तो वो मेन Verb, जैसे I have bought, तो हैव यहाँ मेन Verb नहीं होगा क्योंकि उसके बाद बाई जो है, बाई का फॉर्म बॉट है, तो बॉट मेन Verb होगा। लेकिन सिर्फ have, has, had या is, am, was, were अगर हो, उसके बाद कोई Verb नहीं हो तो यह मेन Verb कहलाएगा। Clear? Main verb clear? Main verb दो तरह के होते हैं, एक जो होता है ट्रांजिटिव, एक इंट्रांजिटिव। हिंदी में इसे सकर्मक और अकर्मक कहते हैं। ट्रांजिटिव जो Verb होता है इसे ऑब्जेक्ट की ज़रूरत होती है, इसके सेंस को कंप्लीट करने के लिए it requires an object to complete its sense. Okay, जबकि इंट्रांजिटिव Verb में ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं है। ओके, इसमें जो है सेंस को कंप्लीट करने के लिए उसकी आवश्यकता नहीं होती है। ओके, यहाँ पे A verb which has an object is called transitive verb. जैसे ही it's a bread, तो यहाँ अ ब्रेड जो है यह ऑब्जेक्ट है इट्स का, इस पे फल पड़ रहा है, इससे होकर ये काम हो रहा है। ओके, तो यहाँ पे ब्रेड जो है ये आपका ऑब्जेक्ट है और इट्स जो है यह मेन Verb में ट्रांजिटिव Verb है। इन ट्रांजिटिव Verb में आई गो, मैं जाता हूँ, कोई ज़रूरत नहीं है किसी चीज़ की। ही स्लीप्स, वह सोता है। लेकिन अगर आई गो टू मार्केट हो जाए तो क्या यह गो जो है ट्रांजिटिव Verb हो जाएगा? टू मार्केट क्या ऑब्जेक्ट है? बिल्कुल नहीं है, क्योंकि टू ऑब्जेक्ट जो है ये कंप्लीट कर रहा है मीनिंग को, कंप्लीशन कर रहा है, इसे कंप्लीमेंट कहते हैं। तो यह गो जो है हमेशा इंट्रांजिटिव Verb की तरह इस्तेमाल होता है। जबकि कुछ वर्ब्स जैसे इट्स है, अगर ही it's a bread की जगह ही इट्स हो जाए तो यहाँ पे इट जो है ये ट्रांजिटिव से इंट्रांजिटिव हो जाएगा, ऑब्जेक्ट खत्म हो गया। ही राइट्स ऐसे रहे तो राइट जो है वो क्या हो जाएगा, ट्रांजिटिव से इंट्रांजिटिव हो जाएगा अगर ऑब्जेक्ट नहीं रहे उस कंडीशन में। ओके, तो यहाँ तक हमें समझ में आ गई, ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव को हम समझ चुके हैं। अब नेक्स्ट आते हैं हम हेल्पिंग Verb और ऑक्सिलियरीज Verb पर। ऑक्सिलियरीज Verb या हेल्पिंग Verb, ये ऑक्सिलियरीज Verb जो है दूसरे Verb की सहायता करता है, हेल्प करता है। किस चीज़ में? टेंस बनाने में, वॉइस बनाने में और मूड बनाने में। टेंस बनाने में जैसे is, are, am, was, were, has, have, had का हम इस्तेमाल करते हैं डिफरेंट टेंस में। ओके, वॉइस में भी इस्तेमाल करते हैं is, are, am, was, were, has, have. Okay, और मूड जो होता है, मूड पहले ओल्ड English Grammar में मूड मिलते थे, न्यू में नहीं मिलते हैं वो। अब सेंटेंस उसकी जगह जो है सेंटेंस का इस्तेमाल किया जाता है। तो मूड बनाने में, मूड जो होता है मैनर होता है या मूड होता है किसी भी स्टेटमेंट का। जैसे क्वेश्चन, जो क्वेश्चन वाले सेंटेंस हो गए वो मूड के अंदर आते हैं। ओके, या उसके अलावा इम्परेटिव सेंटेंस, ये सारे मूड के अंदर। तो यहाँ पे आप देखें ऑक्सिलियरीज Verb जो है वह हेल्प करता है दूसरे Verb की, मेन Verb की हेल्प करता है इस चीज़ों को बनाने में। Example is, are, am, was, were, has, have, had, okay, shall, will, ये सारे जो हैं ऑक्सिलियरीज Verb हैं। और ऑक्सिलियरीज वर्ब्स को हम ऑक्सिलियरीज भी कहते हैं। और ऑक्सिलियरीज जो होते हैं तीन तरह के होते हैं। पहला प्राइमरी ऑक्सिलियरी, दूसरा प्रिंसिपल, प्राइमरी और प्रिंसिपल जो है पहला हुआ, दूसरा मॉडल ऑक्सिलियरीज या मॉडल Verb भी कहते हैं, मार्जिनल या सेमी मॉडल ऑक्सिलियरीज या Verb. ओके, तो प्राइमरी और प्रिंसिपल जो Verb हैं यह पूरे 11 होते हैं। Verb टू बी, देखिए ये Verb टू बी है, am, is, are, was, were, इन्हें हम Verb टू बी कहते हैं। Clear. Verb to have, has, have और हैड को हम Verb टू have कहते हैं। टू do, do, does और डिड, इन्हें हम Verb जो है इन्हें हम टू do कहते हैं। तो ये पूरे 11 हो गए। और ये इनका प्रिंसिपल, ये इसलिए भी नाम है प्राइमरी और प्रिंसिपल कि ये अगर मेन Verb के साथ नहीं हो तो मेन Verb का काम करते हैं। जैसे हमने पीछे देखा है I am a student, तो वहाँ दूसरा Verb नहीं है तो एम जो है मेन Verb हो जाएगा। हैज have had वैसे ही मेन Verb हो जाएगा। डू जो है मेन Verb हो जाएगा, मेन Verb की तरह भी इस्तेमाल होता है। डज मेन Verb की तरह भी इस्तेमाल हो जाता है। जैसे I do my work, he does his work, did भी जैसे he did. तो ये सारे जो है ये मेन Verb की तरह भी इस्तेमाल होते हैं, इसलिए इन्हें जो है हम प्रिंसिपल ऑक्सिलरीज कहते हैं। लेकिन मॉडल ऑक्सिलरीज जो होते हैं बिना Verb के इस्तेमाल नहीं होते हैं, और ये आपके एग्जाम में अक्सर आते हैं। इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे कि मॉडल ऑक्सिलरीज Verb के बाद Verb का पहला रूप इस्तेमाल होता है। ये अक्सर क्वेश्चन आता है, Verb का सिर्फ पहला और पहला फॉर्म इस्तेमाल होगा। ओके, लेकिन इनके साथ जो Verb का फॉर्म जो इस्तेमाल होगा वो इसके बारे में हम आगे बात करेंगे वैसे कि किसके साथ कौन सा Verb का फॉर्म इस्तेमाल होगा। यहाँ सिर्फ Verb वन इस्तेमाल होगा, can, could, may, might, shall, should, ये मॉडल ऑक्सिलरीज Verb हैं। ओके, ये मोड बताते हैं, जैसे I can do this work, तो यहाँ पे कैन जो है यह मॉडल Verb है। ओके, ये बिना मेन Verb के नहीं आता है। जैसे I can अगर कहते हैं तो नहीं होगा। ओके, you अगर बोला जाए you will, तो ये नहीं होगा। हाँ, किसी सेंटेंस के कॉन्टेक्स्ट में ये ऐसे इस्तेमाल हो जाते हैं, लेकिन वहाँ पे Verb हाइड होता है और ये जो है मेन Verb जरूर लेगा और सिर्फ Verb वन लेगा। क्लियर? ये पूरे 10 हैं और ये मार्जिनल Verb हैं। नीड, डेयर, यूज टू, इनका कम इस्तेमाल होता है इसलिए मार्जिनल भी कहते हैं या सेमी मॉडल कहते हैं। ओके, इनके बाद भी जो है Verb का इस्तेमाल होता है। तो ये 3 हो गए। तो इस तरह ये पूरे जो है 24 जो है पूरे ऑक्सिलरीज Verb या हेल्पिंग Verb होते हैं। तो यहाँ पूरा तरह से क्लियर हो गया। ओके, अब नेक्स्ट हम देखते हैं, अब हम Verb के फॉर्म को देखते हैं। Verb के जो फॉर्म्स होते हैं वो 5 होते हैं। Verb 1, verb 2, verb 3, verb 4, verb 5। Verb 1 जो है वह पहला फॉर्म है, इसे प्रेजेंट टेंस फॉर्म। Verb 2 को पास्ट टेंस फॉर्म, Verb 3 इसे पास्ट पार्टिसिपल कहते हैं, Verb 4 को प्रेजेंट पार्टिसिपल और Verb 5 को Verb एस फॉर्म कहा जाता है। जैसे कोई भी हम अगर Verb ले लेते हैं, मेन Verb या ऑर्डिनरी Verb, जैसे प्ले, तो प्ले का played, verb 2, verb 3 played, playing, plays. Verb 5 में हम एस या एस लगाते हैं। ओके, Verb 4 में हम आईएनजी लगाते हैं। कभी कभी जो है Verb के दूसरे और तीसरे फॉर्म सेम होते हैं, जैसे प्ले से प्लेड, प्लेड, ये Verb का दूसरा फॉर्म भी, Verb का तीसरा फॉर्म भी। लीव, लिव्ड, लिव्ड, दूसरा और तीसरा दोनों सेम है। सेम सेम बाई से बॉट, बॉट, ब्रिंग से ब्रॉट, ब्रॉट, ये सेम है बिल्कुल। ओके, तो ऐसे Verb के फॉर्म को हम रेगुलर Verb कहते हैं, जिसमें डी या ई डी लगाकर हम Verb के फॉर्म को चेंज करते हैं। ओके, EN भी लगाकर जिसमें चेंज करते हैं वो भी रेगुलर फॉर्म में ही आता है। यहाँ पे फिर हम सिंग, सैंग, संग, ये इरेगुलर पैटर्न है, Verb 2 दूसरा है, Verb 3 दूसरा है। तो यह जो है सिंग, सैंग, संग, इसे हम इरेगुलर Verb कहते हैं। कुछ Verb ऐसे होते हैं जिनके दूसरे, पहला, दूसरा, तीसरा तीनों फॉर्म जो होता है एक जैसा होता है, जैसे put, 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 cut, cut, cut. Okay, तो ये Verb फॉर्म है। लेकिन Verb फॉर्म में कैसे पता चलेगा कि ये Verb 2 है या ये Verb 3 है, कैसे पता चलेगा? तो ये हमें सेंटेंस के स्ट्रक्चर से पता चलता है, क्योंकि Verb 2 का जो इस्तेमाल होता है वो सिर्फ और सिर्फ सिंपल पास्ट टेंस में होता है और इसके पहले कोई हेल्पिंग Verb नहीं आता है। लेकिन नेगेटिव सेंटेंस में, इंट्रोगेटिव सेंटेंस में हेल्पिंग Verb में डिड आता है, जिससे हम आसानी से इसे पहचान सकते हैं। और ये पास्ट पार्टिसिपल जो है Verb का तीसरा फॉर्म, या हैज, have और हैड के साथ या Verb टू बी के साथ इनका इस्तेमाल होता है। Is, are, am, as, is, are, am and was, were, इनके साथ इसका इस्तेमाल होता है। तो ये इसे पहचान में आ जाते हैं और इनको पहचानना जो है बहुत टफ नहीं होता। ओके, जैसे एग्जाम्पल अगर मैं आपको एक बताता हूँ एग्जाम्पल से। अगर मान लीजिए एक सेंटेंस है, he has written a letter, okay, और मैंने दूसरा सेंटेंस लिखा he wrote a letter, okay, तो यहां पर हैज के साथ रिटन लगा हुआ है, यहां पे सिर्फ रोट लगा हुआ है। ओके, तो यहां जो रोट है ये तो Verb 2, ये तो बिल्कुल क्लियर है, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यहाँ पे रिटन, रोट, रिटन होता है, राइट, रोट, रिटन। ओके, तो प्रॉब्लम्स कहाँ पे आएगी, जहाँ पे Verb 2 और Verb 3 एक जैसा होता है। जैसे he has read a book, okay, दूसरा he reads a book. यहाँ पे देखिए रीड, रेड, रेड, सिर्फ प्रोनाउंसिएशन चेंज होता है, स्पेलिंग सेम होता है। तो पहचानने का तरीका हम Verb के फॉर्म से पहचानते हैं। यहाँ पे हैज के बाद ये जो हैज अगर आया, हेल्पिंग Verb आ गया, तो हेल्पिंग Verb के हिसाब से पहचान में आ जाती है कि ये कौन से फॉर्म में हो सकता है। तो हैज के बाद Verb का तीसरा फॉर्म इस्तेमाल होता है। यहाँ पे कुछ नहीं है, यहाँ पे रीड्स है, ही के साथ इस्तेमाल है, तो ये Verb का जो है पांचवा फॉर्म इस्तेमाल है जो आपके सिंपल प्रेजेंट टेंस में होता है। Okay, it's I think clear. Next हम देखते हैं यहाँ पर हम देखेंगे जो ऑक्सिलियरीज हैं उनके बाद मेन Verb का कौन सा फॉर्म इस्तेमाल होता है। ओके, हमने इसे ऑलरेडी देख लिया है। ओके, तो Verb जो होते हैं, Verb in it, verb to be क्या होता है? Verb टू बी is है, आर है, एम है, वॉज है और वर है। ओके, तो ये Verb जो है हेल्पिंग Verb की तरह अगर इस्तेमाल हो तो इनके बाद Verb का कौन सा फॉर्म आएगा, ये बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। चलिए देखते हैं। ओके, जैसे एक सेंटेंस है I am going there, यहाँ पे जो है verb to be, verb to इनमें से कोई भी Verb टू आए तो उसके बाद Verb का चौथा फॉर्म जो है V4 का इस्तेमाल हम प्रोग्रेसिव टेंस या कंटिन्यूअस टेंस भी उसे कहते हैं, इम्परफेक्ट टेंस भी कहते हैं, तो ये इस्तेमाल होता है Verb टू बी के साथ। दूसरा, अगर Verb टू बी हो तो इसके बाद Verb का तीसरा फॉर्म भी इस्तेमाल होता है। ओके, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, वॉइस में भी आप देख सकते हैं, अ लेटर is written, तो यहाँ इज के बाद Verb का तीसरा फॉर्म आ गया, इज के बाद। ओके, तो Verb का जो है Verb टू बी के बाद Verb का चौथा फॉर्म और Verb का तीसरा फॉर्म भी इस्तेमाल होता है। ओके, तो ये क्लियर हो गया। अब देखते हैं, यानी यहाँ पे जो इस्तेमाल होगा Verb कौन सा फॉर्म, सबसे पहले चौथा और फिर Verb का तीसरा फॉर्म, ये दोनों जो है यहाँ पे इस्तेमाल होगा। Verb to have, has, have और हैड को verb to be to have कहते हैं। ओके, तो हैज, have, had, इनका जब इस्तेमाल हेल्पिंग Verb की तरह होता है तो इनके बाद हमेशा I have done my work, हमेशा Verb 3 का इस्तेमाल होता है। ये आपके एग्जाम में इस तरह के बहुत क्वेश्चंस आते हैं। तो I have है हेल्पिंग Verb की तरह, तो इसके बाद जब भी आएगा Verb 3 का ही इस्तेमाल इसमें होगा। ओके, हेल्पिंग Verb की तरह, नहीं तो I have a car, तो यहाँ पे have main Verb की तरह काम करता है। ओके, क्लियर। तो यहाँ पे Verb का तीसरा फॉर्म इस्तेमाल होगा। Verb to do, verb to do, do में यहाँ पे जो है do, did, do, does, did, do यहाँ पे डिड, यहाँ पे डज मैं कर देता हूँ या मैं इसे मिटा देता हूँ।
Do, does और डिड, ये जो Verb टू do है, ओके, टू do का इस्तेमाल, इसमें डू और डज का जो इस्तेमाल होता है सिंपल प्रेजेंट टेंस में, ओके, सिंपल प्रेजेंट टेंस के नेगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंस में होता है। ओके, जैसे I do not go, इसके बाद भी Verb का पहला फॉर्म इस्तेमाल होगा, ही के साथ डज का इस्तेमाल होगा, he does not go. यहाँ भी Verb का पहला ही फॉर्म इस्तेमाल होगा, Verb का पांचवा फॉर्म इस्तेमाल नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे डज लग चुका है। और डज का इस्तेमाल जब सब्जेक्ट में ही, she, it या कोई भी नाम यानी थर्ड पर्सन का सिंगुलर नंबर होगा तो उस कंडीशन में जो है हम Verb यहाँ पे डज लगाएंगे और Verb का पहला फॉर्म ही लगेगा। ओके, क्लियर। तो ये क्लियर हो गया, do does के साथ क्या लगेगा, Verb का पहला फॉर्म। ओके, और इनका इस्तेमाल जो है नेगेटिव सेंटेंस में, एम्फेटिक सेंटेंस में भी होता है, नेगेटिव सेंटेंस में और इंट्रोगेटिव सेंटेंस में हम करते हैं। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं did. Did का इस्तेमाल जो है हम सिंपल पास्ट टेंस के नेगेटिव और इंट्रोगेटिव में करते हैं। जैसे अगर I went हो, इसका नेगेटिव अगर हम करेंगे तो इसमें डिड लगाते हैं क्योंकि यहाँ पे Verb टू सिर्फ सिंपल पास्ट टेंस में इस्तेमाल होता है, वेंट को हम गो कर देते हैं, यानी ये भी Verb का पहला ही फॉर्म लेगा। तो यहाँ पे ये भी क्या लेगा, Verb का पहला ही फॉर्म लेगा। तो क्लियर, यहाँ पे ये चीज़ क्लियर हो गई। अब आते हैं मॉडल Verb. इससे भी आपके एग्जाम में क्वेश्चंस होते हैं, मॉडल Verb के बाद Verb का कौन सा फॉर्म आएगा। ओके, तो मॉडल Verb जो है जैसे can, could, may, might, okay, shall, should, will, would, ought, तो ये सारे जो हैं मॉडल Verb होते हैं। तो मॉडल Verb जो होते हैं या मार्जिनल जो मॉडल Verb है, मार्जिनल जो एक्सिलरीज Verb हैं, वो सब Verb वन ही लेते हैं। जैसे I can do it, तो कैन के बाद डू, यानी ये Verb का कभी भी पहला ही फॉर्म लेगा। Okay, I may go out, may I go out, इस तरह के जो भी हैं, तो ये Verb का कभी भी पहला फॉर्म लेगा। अगर इनका वॉइस हो, वॉइस कहने का अर्थ मॉडल Verb के बाद अगर बी आ जाए तो ये बी वोथ के बाद भी अगर कोई Verb लगा हो तो Verb का यह तीसरा फॉर्म लेता है, ये ध्यान रखेंगे। The work can be done by him, okay, तो Verb थ्री ये क्लियर हो गया। ये बहुत ज़रूरी है क्लियर होना Verb के कॉन्सेप्ट को कि कौन से सब्जेक्ट के साथ हम कौन सा Verb रखें। वैसे Person मैंने ऑलरेडी बता दिया है, वहाँ से भी जब हम सब्जेक्ट Verb एग्रीमेंट करेंगे तो ये चीज़ें काफ़ी हेल्प में आएंगी। उसके अलावा टेंस भी हम जब करेंगे तो वहाँ भी इसकी ज़रूरत हमें पड़ेगी। ओके, यह एक्सरसाइज आपको करना है और कमेंट में इसका जवाब देना है कि do does का जो इस्तेमाल होता है, डू और डज के इस्तेमाल के बाद Verb का कौन सा फॉर्म इस्तेमाल होगा। ओके, did के बाद Verb का कौन सा फॉर्म इस्तेमाल होगा। Third number, verb to be के बाद Verb का कौन कौन सा फॉर्म जो है वो इस्तेमाल किया जा सकता है। Okay, fourth number, verb to have के बाद Verb का कौन कौन सा फॉर्म इस्तेमाल किया जा सकता है। ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्प पहुंचाएगी। ओके, अगर आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, और आप लोग कमेंट नहीं कर रहे हैं, कम से कम कमेंट्स ज़रूर करें। ओके, अगली जो वीडियो आएगी वह टेंस पर आएगी। Thanks for watching this video.